जब राम जी ने कहा कि देवी जंगल में चलोगी हजारों संकत आएंगे तो यहीं रहो माई बोली हमें चलना है देखो संकत आएंगे माई बोली हमें मालूम है तो संकत आएंगे कैसे रहोगी माई ने कहा राधो जिसके साथ में स्वयम भगवान स्री राम जी जा रहे हूँ वहाँ कोई संकत नहीं आएगा तो प्रभु मुश्कराए माई ने कहा रागो क्या मैंने कुछ गलत बोला नहीं तो आप मुश्कराए मैं समझ नहीं पा रही हूं कहा देवी हम तुमें बचन दे रहे हैं तुम कह रही हो जब राम साथ में है तो संकत नहीं आएगा देवी हम तुमें बचन दे रहे हैं जब तक तुम्हें राम सुन्दर लगेगा कोई संकत नहीं आएगा लेकिन जब राम से ज़्यादा कोई और सुन्दर लगेगा उसी दिन संकत आएगा तो जब तक राम जी सुन्दर लगे संकट नहीं आया है और हिरन की चाम सुंदर लगी संकट उपस्ते दुर जब परमात्मा से ज्यादा संसार में कोई बस्तू संसार का कोई व्यक्ति उनसे ज्यादा सुंदर लगने लगे तो संकट को निमंत्र दिया जा रहा है अच्छा मान लो हम मान लेते हैं कोई माता बहन भाई बहुत सुंदर है मान लो उसकी सुंदर्ता में अट्रेक्शन है उसकी सुंदर्ता आपके उपर अटेक करती है जबर्दस्ती मजबूर करती है देखने को बार-बार मन करता है देखते रहें तो क्या उसके देखने में को कोई अधर्म हो जाएगा, नहीं, कोई अधर्म नहीं होगा, तो कैसे देखना है, जब भी आप उसको देखें, देख करके आँखों की पलकें बंद करें, और यह सोचें कि जब यह इतना सुन्दर है, तो इसे बनाने वाला मेरा वो कितना सुन्दर होगा, जिसकी रचना इतन ना संदर होगा एक बार उससे बिल्लाची होगा है कि यह बात है साथ एक ही भगवान ने देवता मोहनी में देख रहें और दैत्य मुहनी को देख रहे ऐसे नहीं ज़र भासा सुनों पहले बली की भासा सुना रहा हूँ जब दैत्यों ने बली ने भगवान को सारी पहने मुश्कराते देखा तो बली ने कहा अहो रूप अहो धामा कोत्वम कंजपला साख्षी कुतोबा ये बली की भासा है आप संस्कृत में समझ नहीं पार है हिंदी में बोलू हिंदी में बोलू हिंदी में मतलब बली ने भगवान से ऐसे ही कहा जैसे मैं कह रहा हूँ तुम इतनी सुंदर हो तुमारा कोई है नहीं क्या है बली बोला जैसे तुम्हें और कोई ना मिले तो मतलब जैसे हम कैसे रहेंगे बली ने तुम से नहीं पटेगी तुम बहुत बेइमान आत्मी है बली ने गा ये तुम्हें कैसे मालूम कि हम बेइमान है का देखो तुमने देवताओं ने मिलके समुद्र मंतन किया अई ये कलस अकेले लाने की दरुवत थी अरे बटवारा करना चाहिए बेइमान अदमी हो बली बोला जैसे कलस हम आपको देदें तो आप हमारे साथ रह स इंद्र ने कहां प्रभू कि आज तक हमें बेद भगवान पर ये डाउट था ये संसे था कि बेद भगवान ये कैसे कह सकते हैं अरे परमात्मा पुलिंग है कि इस्त्री लिंग है बताईए भाई पुलिंग है ना इस्त्री लिंग तो है नहीं अब बेद ने क्या कहां त्वामेवा माता अगर वो माता है तो इस्त्री लिंग फिर आंगे कह दिया चापीता त्वामेवा तो पुलिंग हो गए तो हम तो कंफ्यूज हो गए कि इस्त्री लिंग है कि पुलिंग है भगवान लेकिन आज जब हमने तुम्हें साडी में देख लिया तुम समझ गए जै हो प्रभू आपकी लीला कोई नहीं समझ सकता आप तो दोनों ही बन सकते हैं यह यथा माम प्रपध्यनते जो जिस भा तो ही पेता, तो ही मता, तो ही पेता